तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञानता। शिव स्वरूप शिवकार नमः त्रियोग संहार के।
वीतराग विज्ञान अर्थात विकार रहित ज्ञान स्वभाव सारभूत है। वो मंगल स्वरूप है और मंगलकारी है। मैं उसे मन, वचन, काय इन तीनों योगों को वश में करके नमस्कार करता हूं।
छहढाला परम मांगलिक ग्रंथ है। पंडित दौलत राम जी द्वारा यह लिखा गया है। छह ढाल हैं। हम दूसरी ढाल जिसमें देख रहे हैं संसार के परिभ्रमण का कारण। कल देखा था दो प्रकार का मिथ्यात्व, अगृहीत और गृहीत। अगृहीत मिथ्यात्व जो अनादि से चला आ रहा है, किसी बिना उपदेश से जो हमारे अंदर पर पदार्थ के प्रति जो एकत्व परिणाम है, वह हमारा अगृहीत मिथ्यात्व कहलाता है। यहाँ लिखा हुआ है अगृहीत मिथ्या दर्शन। अनादि से प्रयोजनभूत सात तत्वों का विपरीत सिद्धांत यह अगृहीत मिथ्यात्व कहलाता है। प्रयोजनभूत तत्व कितने होते हैं? वो सात होते हैं। जीव, अजीव, आश्रव, बंध, संबर और निर्जरा। ये प्रयोजनभूत तत्व हैं। इन्हीं के माध्यम से हमारा आत्म उद्धार होता है, आत्मकल्याण होता है। लेकिन यह जो जीव है, इन प्रयोजनभूत तत्वों को विपरीत रूप से श्रद्धान करते आया है। विपरीत मतलब क्या? जीव में अजीब और अजीब में जीव, इस प्रकार से विपरीत श्रद्धान। जो जीव है उसको अजीब मानते आया है और जो अजीब है उसको जीव मानते आया है। ये विपरीत रूप से श्रद्धान इस जीव का चलता आया है और यही अगृहीत मिथ्या दर्शन कहलाता है। गृहीत मिथ्या दर्शन बताया था कि इस जीव ने जो किसी की प्रेरणा से मिथ्याएँ क्रियाएँ सीख लेता है और उस पर श्रद्धान करने लगता है। कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार का उसको उपाय बताता है और उस उपाय को वह स्वीकार करता है, श्रद्धान करता है और फिर उसे छोड़ता नहीं है, वह गृहीत मिथ्यात्व है। समाज में कितने सारे जो हैं ऐसी विपरीत मान्यताएं चल रही हैं जिसे व्यक्ति छोड़ता नहीं है। ऐसे कितने सारे त्यौहार आते हैं जो बहुजन समाज के होते हैं, हमारे नहीं होते हैं, हमारे शास्त्रों में कहीं लिखे नहीं हैं, लेकिन बहुजन समाज की संगति से या उनकी प्रेरणा से वह उन धर्मों को भी स्वीकार करता है और उनके अनुसार उनकी पूजा पाठ आराधना आदि करता है। घर घर में मिथ्यात्व का भाव फैला हुआ है, मिथ्याएं क्रिया फैली हुई हैं। ऐसा कोई घर मिलना बहुत मुश्किल है जिसमें कोई मिथ्या क्रियाएं या मिथ्या धर्म का पालन नहीं हो रहा हो। आप करवा चौथ करते हैं और भी अनेक बहुत सारे, मैं नाम क्या गिनाऊं, इतनी लिस्ट बना दूंगा तो आप सोचेंगे इतनी सारी चीज़ें जो हैं ये सब हम मिथ्या करते आए हैं। हाँ, मिथ्या करते आए हैं। कहीं भगवान की दिव्य ध्वनि में वो खेरा तो नहीं है और कहीं सम्यक भी तो नहीं दिखता है। तो इस कारण से हम सब लोगों ने ये कार्य करके संसार ही बढ़ाया है। यहाँ पर पहले छंद के माध्यम से मिथ्याता आदि की बातें हुई। अब जो है मिथ्या दर्शन जो है, जो मिथ्या दर्शन है वो भी दो प्रकार का जो बताया था, अगृहीत मिथ्या दर्शन और गृहीत मिथ्या दर्शन। छंद के माध्यम से कविराज जी स्वयं यहाँ बता रहे हैं अगृहीत मिथ्या दर्शन और जीव तत्व आदि का जो लक्षण है उसकी चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं। दूसरा छंद है, आइए सुनिए उमा जी गर्ग की आवाज़ में यह छंद को।
जीवादि प्रयोजन भूत तत्व सरधे तिन माहि विपर्ययत्व। चेतन को है उपयोग रूप, बिन मूरति चिन्मूरति अनूप।
बहुत सुंदर यह छंद सुनाया। क्या पढ़ा छंद में आपने? जीवादि प्रयोजन भूत तत्व सरधे तिन माहि विपर्ययत्व। चेतन को है उपयोग रूप, विन मूरत चिन्ह मूरत अनूप। बहुत सुंदर कविराज ने यह छंद लिखा हुआ है। एक एक शब्दों का अर्थ देखिए। जीवादि, जीव आदि मतलब जीव, अजीव, आश्रव, बंध, संवर, निर्जरा और मोक्ष, ये सात तत्व हैं। कैसे हैं? प्रयोजन भूत्व, ये प्रयोजन भूत्व हैं, करने लायक हैं, करना चाहिए। तत्व, तत्व हैं, ये प्रयोजनभूत सात तत्व हैं। इनमें क्या करो? सरधे, श्रद्धान, श्रद्धान करना, इनमें श्रद्धान करना। तिन माही, उनमें विपर्यत्व, विपरीत, उनमें विपरीत श्रद्धान करता है। जीवादि जो प्रयोजनभूत तत्व हैं उनमें यह क्या करता है? विपरीत रूप से श्रद्धान करता है। अब नीचे की लाइन में, नीचे की पंक्ति में जो ये जीव आदि हैं उनका लक्षण क्या है, उनकी परिभाषा क्या है, तो उसकी बात कह रहे हैं। जीव किसे कहते हैं? तो चेतन को है उपयोग रूप है। चेतन को मतलब आत्मा का उपयोग देखना जानना है। रूप मतलब स्वरूप, आत्मा का देखना जानना स्वरूप है। विनमूर्ति अमूर्तिक है। कैसा है? बिन मूर्ति अमूर्तिक है। चिन्मूर्त चैतन्यमय है, चैतन्य मूर्ति है। अनूप उपमा रहित है, उपमा रहित है। इस प्रकार से ये एक लाइन में जीव की परिभाषा है या जीव का स्वरूप है। जो चेतना है, जो आत्मा है, वो उपयोग रूप में है, मतलब देखता है और जानता है। इसकी और क्या क्वालिटीज़ हैं? तो विन मूर्ति, वो मूर्ति नहीं है। मूर्ति मतलब पुद्गल नहीं है, पुद्गलपना से रहित है, रूप रस गंध वर्ण आदि से रहित है। चिन्ह मूर्त है, चैतन्यमय है, अचेतन नहीं है। चेतना धातु से, ज्ञान चेतना से बना हुआ है, ज्ञान चेतनपना इसके अंदर है। अनूप है, अनुपम है। संसार में ऐसी चेतना का कोई उदाहरण नहीं है, कोई इसकी उपमा नहीं दी जा सकती है। ऐसा अनुपम यह चेतना, यह आत्मा है। इस पंक्ति के माध्यम से कविराज जी ने बताया कि जीवादि जो हैं वो प्रयोजन भूत तत्व हैं। उनके नाम भी हमें याद रहना चाहिए। नाम तो सभी को याद होंगे। आप सब लोगों ने बचपन में पाठशाला में सात तत्वों के नाम सुने होंगे। फिर से दोहरा लीजिए: जीव, अजीव, आश्रव, बंध, संबर, निर्जरा और मोक्ष। ये सात तत्व हुआ करते हैं। जीव, ठीक है ना, जीव के बाद अजीव।
और जीव जो है अजीव आदि से राग द्वेष आदि करता है तो आश्रव होता है। आश्रव के बाद, आश्रव मतलब कर्मों का आना, आश्रव होता है, आना। और इसके बाद आत्मा के साथ उसका बंध हो जाता है। और यही जीव जब जीव अजीव आदियों से राग द्वेष नहीं करता है तो संवर होता है। संवर के बाद तपस्या आदि करता है तो निर्जरा होती है, कर्मों का एक देश झड़ना होता है। और इसके बाद समस्त कर्मों का अंत हो जाता है तो जीव को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। इस प्रकार यह जो सात तत्व हैं प्रयोजनभूत हैं, पर इनको मानता नहीं है कौन? अगृहीत मिथ्या दृष्टि जो है इनको मानता नहीं है, इनके बारे में जानता भी नहीं है कि जीव नाम की कोई चीज़ होती है। वह तो अनादि से क्या करता है, इनको विपरीत मानता है। वो शरीर को ही आत्मा मानता है, ये शरीर ही सब कुछ है, मैं इसके बिना कुछ नहीं हूँ, ऐसा भाव रखते हुए इसी के लिए सब कुछ, नहाना धुलाना खाना पिलाना, हर काम जो है इसी के लिए है, इसी के इर्द गिर्द घूमता है, इसके अलावा उसके जीवन में कुछ भी नहीं होता है। लेकिन वह चेतना का जो स्वरूप है, कैसा स्वरूप है? जानना और देखना आत्मा का स्वरूप है, उसे जानता नहीं है। वो तो सुनता है, आँख मेरी देख रही है, कान मेरा सुन रहा है, जिह्वा मेरी बोल रही है, नाक मेरी सूंघ रही है। वह इसी को ही समझता है कि यदि कान नहीं होगा तो सुनना बंद हो जाएगा, आँख नहीं होगा तो देखना बंद हो जाएगा। अरे भले प्राणी, ये तो उपकरण है, ये उपकरण है, जो जानने देखने की शक्ति है वो तो आत्मा में है। यदि इन कान आँख में देखने जानने की शक्ति हो, समझने की शक्ति हो, तो फिर जो मुर्दा है जिससे आत्मा निकल गई है वो भी जाने देखे, लेकिन वो तो निश्चेतना पड़ा हुआ है, बिल्कुल आत्मा रहित जो जड़ जैसा पड़ा हुआ है, फिर वो कहाँ बोलता है, कहाँ सुनता है? कभी मुर्दे को तुम कुछ बोलो तो सुनता है, उसके सामने तुम खूब रोते हो, वो पिघलता है क्या कि नहीं मैं उठ जाऊं, इनको शांत कर दूं? अरे वो क्या हो गया, आत्मा चली गई, अब वो जड़ की तरह हो गया है, बिल्कुल पुद्गल है वो, और उस पुद्गल पिंड के सामने तुम रोते पीटते हो, क्या असर पड़ता है? जीवन भर तुमने सोचा कि मैं देखता हूँ, मैं जानता हूँ, आँख नाक कान आदि से, लेकिन ये भ्रम था, ये विपरीत सिद्धांत था।
सच बात तो यह है कि मेरी आत्मा ही जानती और देखती थी, ये शरीर तो मात्र निमित्त था, इंद्रियां जो थी मात्र निमित्त थी। जिस प्रकार से हमको आंखों से कम दिखता है तो हम चश्मा लगाते हैं ना, तो चश्मा तो निमित्त था, चश्मा नहीं देखता है। यदि चश्मा देखे तो चश्मा को साइड में रख दो, वो भी देखता रहे, तो चश्मा नहीं देखता है चश्मा के निमित्त से। ऐसे ये आंखें भी चश्मे की तरह ही हैं। हमको कम सुनता है, हम कान में मशीन लगा लेते हैं तो मशीन नहीं सुनती है। सुनने वाली तो आत्मा है, देखने वाली आत्मा है, जानने वाली आत्मा है, ये आत्मा का स्वरूप है। लेकिन ये इसको स्वीकार ही नहीं करता है, ये इसके ज्ञान में ही विषय नहीं बनता है और यह शरीर को ही सब कुछ मानता है। कैसा है आत्मा? बिन मूरत, कोई रूप रस गंध वर्ण नहीं है, ऐसा बिन मूरत है। चिन्मूरत चैतन्यमय है, चेतना है। देखिए, आप किसी जड़ पदार्थ को कोई ठोकर मारो तो उसे दर्द होता है क्या? उसे कोई पीड़ा होती है? नहीं होती है। लेकिन आपके शरीर में कोई व्यक्ति कुछ थोड़ा सा भी टच करता है तो आपको पता चलता है। मच्छर भी बैठता है तो आपको पता चलता है। किसको पता चलता है? ये शरीर के माध्यम से, स्पर्शन इंद्रिय के माध्यम से, इंद्रियों के माध्यम से आत्मा को पता चलता है। क्यों? क्योंकि आत्मा चैतन्यमय है, चैतन्य मूर्ति है और अनुप है। अनुप मतलब यह उसकी उपमा नहीं दी जा सकती, अनुपम है, जिसकी उपमा ना दी जा सके ऐसा आत्मा है। अब इस चेतन आत्मा की क्या उपमा दोगे? देखिए, एक दीपक है, कोई पूछे ये दीपक कैसा है, तो आप इसकी उपमा दे सकते हैं, ओहो इसकी लौ तो ऐसी लग रही है जैसे मानो सूर्य ही चमक रहा हो, दमक रहा हो। तो आपने दीपक की उपमा सूर्य को दी, सूर्य की दे दी। अब कोई सूर्य की उपमा बोले सूर्य की उपमा दो, तो क्या दोगे? सूर्य तो सूर्य जैसा है, उसकी कोई उपमा नहीं हो सकती है। ऐसे ही आत्मा तो आत्मा जैसी है, चेतना तो चेतना जैसी है, उसके संसार में किसी और वस्तु से उपमा नहीं दी जा सकती है। इस प्रकार इस छंद के माध्यम से यह सात तत्वों की बातें हैं। इनके विपरीत जो होता है वह अगृहीत मिथ्यात्व है। क्या लिखा हुआ है? अगृहीत मिथ्या दर्शन। यह जीव जीव आदि सात प्रयोजनभूत तत्वों का विपरीत श्रद्धान करता है, जो कि अगृहीत मिथ्या दर्शन है। जीव का स्वरूप क्या है? जीव ज्ञान दर्शन उपयोग स्वरूप अर्थात ज्ञाता दृष्टा है।
आमूर्तिक, चैतन्यमय तथा उपमा रहित है। ध्यान रखना, हम जानने देखने वाले हैं, ज्ञाता दृष्टा हैं, इसके अलावा और हम कुछ भी नहीं कर सकते। आप क्या करते बताइए जगत का? कुछ भी तो नहीं करते। आप भोजन बनाते हो तो क्या करते हो? भोजन संबंधी जो ज्ञान है उसी का कार्य करते हो। आप गाड़ी चलाते हो तो ज्ञान का ही तो काम करते हो। आप चलते हो, फिरते हो, बोलते हो, कुछ भी काम करते हो, उसमें आपका ज्ञान का ही काम होता है, दर्शन का ही काम होता है। आपका जो काम है वही काम आपका है। शरीर का जो काम है वो शरीर का काम है, आत्मा का जो काम है वो आत्मा का काम है, पर पदार्थ का जो काम है वो पर पदार्थ का काम है। पर का काम तुम्हारा काम नहीं है, शरीर का काम तुम्हारा काम नहीं है, गाड़ी का काम तुम्हारा काम नहीं है, वो उसकी अपनी उपादान शक्ति है, वो अपनी उसकी योग्यता है। तुम्हारी योग्यता सिर्फ जानने और देखने की है। मात्र अंतर इतना सा है कि तुम देखते जानते तो हो, पर उसमें अपना राग द्वेष डाल देते हो, ये अच्छा है ये बुरा है, उसको दूषित कर देते हो, अपने ज्ञान को दूषित कर देते हो तो अज्ञानी बन जाते हो, ज्ञान को दूषित नहीं करते हो तो ज्ञानी बन जाते हो। मात्र देखना जानना हमें ज्ञाता दृष्टा भाव से है, साक्षी भाव से है। मैं देखूं, जानूं और जाने दूं, बस मेरे ज्ञान में कोई विषय आए और जाए, पकड़ूं नहीं, उसको मोह से नहीं पकड़ूं, उसको प्रेम से नहीं पकड़ूं, उसको स्नेह से नहीं पकड़ूं, उसको राग द्वेष से नहीं पकड़ूं, उस वस्तु को जानूं, देखूं और साम्य भाव रखूं। ऐसा ज्ञाता दृष्टा मेरा आत्मा का स्वरूप है। क्या लिखा यहाँ पर? इसे समझना क्यों आवश्यक है? इसे समझना क्यों आवश्यक है? क्योंकि सात तत्वों के सही श्रद्धान से ही सम्यक दर्शन होता है। जो यह सात तत्व प्रयोजन भूत हैं, इसे समझना क्यों जरूरी है? क्योंकि जब तक हम इसे नहीं समझेंगे हमें सम्यक दर्शन की प्राप्ति नहीं होगी। लिखा है, इन सात तत्वों के सत्य श्रद्धान से हम गारंटी से सुखी होंगे और उनके सत्य श्रद्धान बिना हम गारंटी से दुखी ही रहेंगे। अब निर्णय कर लो भैया, कितने लोग सुखी होना चाहते हैं और कितने लोग दुखी होना चाहते हैं। ये निश्चित है, इन सात तत्वों का सत्य रूप से सिद्धांत हो गया तो हम नियम से, गारंटी से सुखी हो जाएंगे।
और इन सात तत्वों का यदि हमने सच्चा श्रद्धान नहीं किया तो नियम से हंड्रेड परसेंट जो है दुखी हो जाएंगे। तो सुखी और दुखी होने का यही राज है। इन सात तत्वों को अच्छी तरह से जानो तो सुखी हो जाओगे, उन सात तत्वों को विपरीत रूप से जानो तो दुखी हो जाओगे। अब बोलो क्या करना आपको, सुखी होना है या दुखी होना है? सुन रहे हो ना सब लोग? ध्यान रखना, सुखी होना है तो आज से अभी से इन सात तत्वों को अच्छी तरह से जानो और जान करके अनुभव में लाओ। सिर्फ जानना ही नहीं है, अनुभव में लाना है। मैं जीव हूँ, मैं कौन हूँ? मैं जीव हूँ, शरीर नहीं हूँ, आँख नहीं हूँ, कान नहीं हूँ, ये चेहरा मैं नहीं हूँ, ये नख आदि मैं नहीं हूँ, ये बाल वगैरह मैं नहीं हूँ, मैं तो जीव हूँ। ऐसा जानो, और यह सच्चा जानना ही सम्यक दर्शन है और मिथ्या जानना ही मिथ्या दर्शन है। इस प्रकार से यहाँ पर हमने आज ये देखा कि सात तत्वों के जो हैं हमारे लिए कितना जानना आवश्यक है, क्योंकि सुखी होना है और हमें जो है संसार से जो चक्र हैं उससे बाहर निकल करके मोक्ष आदि को भी प्राप्त करना है। आज यहीं पर स्वाध्याय संपन्न करेंगे। समय हुआ आज इतना ही। आइए अब माँ jinvani की स्तुति करते हैं।
वाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक, सो वाणी मस्तक नमो। सदा देत हूँ धोक, सदा देत हूँ धोक।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खण्डेलवाल दिगंबर जैन मंदिर, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खण्डेलवाल दिगंबर जैन मंदिर, वैदवाड़ा, दिल्ली।